इन दौर में 10 लाख रुपए के दहेच के लिए शाष्टी कर्मचारी पतनी को कर रहा था प्रताडित हीरा नगर पुलिस ने पती देवर और सास ससुर पर किया मुकदमा दर्ज दरसल मामला हीरा नगर थाना शेतर के बजरंग नगर का है यहां रहने वाली नववाहिता द्वारा पुलिस में शिकाय दर्ज कराई कि उसके ससुराल पक्ष में उसके पती देवर और सास ससुर द्वारा 10 लाख रुपए के दहेच को लेकर लगातार प्रताडित किया जा रह है और एक महिने से उसके पती ने उससे अपने ही मायके में छोड़ कर चला गया युफ्ती द्वारा थाने पर लेखे ताविदन की बात कई बार युफ्ती के ससुराल पक्ष के लोगों को काउंसलिंग के लिए बुलाए गया लेकिन उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आने है कि उसके पती सास और देवर उसे लगातार ताने मारते थी वह गरीब कहकर हमेशा चलाते थी और पिछले दिनों गर्भवती होने के चलते पियर घर छोड़ कर चले गए तो वहीं पती राहुल शोशल मीडिया पर भी नविवाहित युफ्ती के खिलाफ अनरगल बातें लिखकर डालता था इनी सब बातों से नविवाहित ने कई बार पूरे ससुराल पक्ष को अपने परिवार के साथ समझाया भी लेकिन कोई इससर नहीं हुआ उसी के चलते वह हमेशा युफ्ती को अपनी अमीरी के चलते कभी भी एक समान अधिकार नहीं दिया इन सबसे पर सब्सक्राइब और पती दोनों गवर्मेंट जॉब में है उसके बावजुद मेरे घरवालों से वो लोग पैसे लिए डिमांड करते थे बोलते थे कि अगर पैसे नहीं दिया तो तुझे जान से मार देंगे घर से निकालने की धंकी देते घर में रहना है तो पैसे लाना सब्सक्राइब और पती सर पोस्ट अफिस में जॉब करता है पोस्ट असिस्टेंट है गोवा में मापुसा ब्राइब नियुक्त है और देवर लोको पाइलेट है नाखपूर में परिवार के अरेंज मेरीज हुई थी सर परिवार वालों नहीं फिक्स करी थी सब कुछ आप किसमा प्राइब हूं पहले इन्नों ने डिमांड की थी पैसे के लिए पर उनने शादी का खर्चा बोलके लिए थे बोलते शादी लाग दिये बोलते दस लाग और लेकिया बोलते तब ही रहना बोलते इस घर में बोलते सोला लाग का घर बनाया बोलते हमने हमको दस लाग तो चाहिए ऐसा लाग इस कौई बिवर का रूग करवाते थे विया इस और फोली रिलेशन बनाता था तो आपि मुझे ब्लीडिंग चालू हो गई ती महां पर में डॉक्टर ने बोला कि इन बेट रूआ तो रूसमने ज़रूश display मुझे बर्शान करता थाथ गंडिका दि गालिया वज्來了 वहीं पूरे मामले में पुलिस का कहना है कि नव वाहिता युफ्ती द्वारा दीगे कथन के अनुसार सबसे पहले ससुराल पक्ष से बात भी गई और उन्हें काउंसलिंग के लिए दौर बुलाए गया लेकिन वह नहीं आया जिसके बाद युफ्ती के कहे अनुसार मामला द द्वारा थाने पर आकर इस तरह की शिकायत की गई कि उसकी साधी आज से लेवर डेड़ वर्स पूर नागपुर में राहुल विजवे नामा क्रिवक से भी थी और शादी के करीब चार-पांच माह उपरांथ उसके पती और उसकी सास के द्वारा उसे बिभन तरह से कभी पैसों की बात को लेकर कभी गहरेलू काम को लेकर के परकारच किया जाता रहा है इसमें हमने आनावेदर पक्ष को कॉल भी किया था कि वो आएं और काउंसलिंग कर सकें लेकिन काउंसलिंग के लिए दुती पक्ष सहमत नहीं हुआ इसके चलते हमने पिरित्ता की रिपोर् पोश्ट आफिस में कारे करता है और प्रताड़ना के करम में लगवग एक वर्स से पिरिता अपने मायके में रह रही है और उसका पती और सस्राल वाले ना तो उसको अपने पास रखना चाहते हैं और ना ही उसकी सुमस्या का कोई आज तक समाधन कर पाई है पिरिता ने य प्रताड़ना भी हुई है हमने अभी प्रक्राण दर्श किया है अब प्रक्राण नसंदान में पूर इफ्यक्ट फाइंडिंग करेंगे और इसमें आगे काई है ताजी समधरिया खाना पर बारे ही रहा है पुलिस वाला न्यूस से सिटी क्राइम रिपोर्टर संजर वर्मा की रिपोर्ट